स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam की बात पर। आज है 30 जनवरी और आज हम पढ़ेंगे कि 30 जनवरी को हमारे देश भारत में कौन सा important day मनाया जा रहा है। साथ ही इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जिनसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। साथ ही आज की वीडियो के अंत में हम जानेंगे कि इस पूरे महीने में यानी कि जनवरी के महीने में कौन कौन सा important day मनाया गया है, तो आपको वो सभी याद भी रखने हैं और उन्हें नोट भी कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर बात करें तो आज है 30 जनवरी और 30 जनवरी को हमारे देश भारत में शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगर बात करें कि शहीद दिवस को 30 जनवरी के दिन क्यों मनाया जाता है, क्योंकि 30 जनवरी को 30 जनवरी को महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि को मनाया जाता है, जिसे कि शहीद दिवस के रूप में जाना जाता है। आपको याद रखने, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि शहीद दिवस को किन की पुण्यतिथि के रूप में मनाया जाता है, तो महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि के रूप में मनाया जाता है। अगर बात करें पहली बार ये कब मनाया गया था, तो पहली बार शहीद दिवस 30 जनवरी 1948 को मनाया गया था, आपको याद रखना है। साथ ही क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इस वर्ष महात्मा गांधी जी की कौन सी पुण्यतिथि मनाई गई है, तो चौहत्तरवीं यानी कि 74 पुण्यतिथि मनाई गई है महात्मा गांधी जी की। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। अब बात है 30 जनवरी 1948 की, तो आपको याद रखना है कि 30 जनवरी 1948 को दिल्ली के बिरला मंदिर के निकट नाथूराम गोडसे के द्वारा महात्मा गांधी जी को गोली मारी गई थी। जैसा कि आप जानते हैं कि महात्मा गांधी जी को गोली नाथूराम गोडसे के द्वारा मारी गई थी, जो कि 30 जनवरी 1948 को। कहाँ पर? तो दिल्ली के बिरला मंदिर के निकट। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। साथ ही एक क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछा गया है कि राजघाट को, राजघाट पर किन की समाधि स्थल है, तो आपको याद रखना है महात्मा गांधी जी का जो समाधि स्थल है इसे राजघाट के नाम से जाना जाता है, जो कि दिल्ली में है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि राजघाट पर किन का समाधि स्थल है, तो महात्मा गांधी जी का समाधि स्थल है। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। वही अगर बात करें कि अन्य कौन सा दिवस जो है शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो आपको यह भी इंपॉर्टेंट और याद रखना है कि 23 मार्च को भी शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। एक तो है 30 जनवरी, कौन सा? एक है 30 जनवरी जो कि महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि के रूप में शहीद दिवस मनाया जाता है। अगला आता है 23 मार्च। 23 मार्च को हुआ क्या था, तो 23 मार्च 1931 को लाहौर जेल में भारत के वीर शहीदों भगत सिंह, शिवराम राजगुरु और सुखदेव थापर को फांसी दी गई थी। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि 23 मार्च 1931 को क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि भगत सिंह, शिवराम राजगुरु और सुखदेव थापर को, इन तीनों को किस दिन यानी कि किस तारीख को जो फांसी दी गई थी, तो डेट आपको याद रखनी है 23 मार्च। 23 मार्च 1931 को कहाँ पर, तो लाहौर की जेल में इन तीनों को, जिनमें थे भगत सिंह, शिवराम राजगुरु और सुखदेव थापर शामिल थे, इन तीनों को फांसी दी गई थी। तो आपको यहाँ पर दो डेट याद रखनी है। 30 जनवरी को शहीद दिवस मनाया जाता है महात्मा गांधी की पुण्यतिथि के रूप में, और अगला आता है 23 मार्च। 23 मार्च को जो मनाया जाता है ये भगत सिंह, शिवराम राजगुरु और सुखदेव थापर को जो फांसी दी गई थी इसके रूप में मनाया जाता है 23 मार्च को शहीद दिवस के रूप में। तो आपको ये दोनों डेट याद रखनी है।
वही अगर बात करें कि इस मंथ में हमने कौन कौन से इंपॉर्टेंट डे पढ़े हैं, तो सबसे पहले हमने पढ़ा था एक जनवरी को डीआरडीओ स्थापना दिवस। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? तो एक जनवरी। कब? तो एक जनवरी सन उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी। इसलिए डीआरडीओ स्थापना दिवस मनाया जाता है कब? तो एक जनवरी को मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। साथ ही आप याद रखिएगा कि इस वर्ष तिरसठवां डीआरडीओ स्थापना दिवस मनाया गया है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। इसके बाद आया था 9 जनवरी को। 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है, तो 9 जनवरी को। इसके पश्चात आता है 10 जनवरी को। 10 जनवरी को मनाया जाता है विश्व हिंदी दिवस। आपको याद रखना है, आपको कंफ्यूज नहीं होने कि पूरे वर्ष में दो हिंदी दिवस आते हैं। एक तो आता है विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को और दूसरा आता है राष्ट्रीय हिंदी दिवस जो हमारे देश भारत में मनाया जाता है, जो मनाया जाता है 14 सितंबर को। ये भी इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है कि 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है और 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। इसके बाद आता है राष्ट्रीय युवा दिवस। राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को मनाया जाता है। स्वामी विवेकानंद जी के जन्म तिथि के अवसर पर 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। अब अगर एक और क्वेश्चन आता है, इसमें भी दो चीज़ें हैं, एक तो राष्ट्रीय युवा दिवस और एक अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो 12 अगस्त को। ये भी आपको याद रखना है। 12 अगस्त को पूरे विश्व में युवा दिवस मनाया जाता है, जिसे कि अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कहते हैं 12 अगस्त को। और राष्ट्रीय युवा दिवस हमारे देश भारत में मनाया जाता है, जो कि 12 जनवरी को मनाया जाता है। आपको ये दोनों चीज़ें याद रखनी है, विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को और राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 14 सितंबर को मनाया जाता है। 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस और 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। इसके बाद आता है 15 जनवरी। 15 जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, हाल ही में एसएससी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि थल सेना दिवस कब मनाया जाता है, तो 15 जनवरी को। इसके बाद आता है पराक्रम दिवस। पराक्रम दिवस इसी वर्ष 2021 से मनाना शुरू किया गया है। केंद्र सरकार की ओर से 2021 से पराक्रम दिवस 23 जनवरी को मनाया जाना शुरू किया गया है, क्योंकि 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस जी की 125वीं जयंती मनाई गई है और इसी अवसर पर पराक्रम दिवस घोषित किया गया है 23 जनवरी को। ये क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा कि पराक्रम दिवस कब मनाया गया है, तो 23 जनवरी को मनाया गया है। इसके बाद आता है राष्ट्रीय बालिका दिवस। राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी को मनाया गया है। इससे जुड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने आपको बताया था कि सबसे पहली बार 2008 में मनाया गया था। पहली बार राष्ट्रीय बालिका दिवस 2008 में मनाया गया था, क्योंकि 24 जनवरी 1966 को, कब? तो 24 जनवरी 1966 को पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी इंदिरा गांधी जी। तो इस अवसर को मनाने के लिए 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। फिर आता है 25 जनवरी। 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। इससे जुड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने आपको बताया था कि पहली बार 2011 में तत्कालीन राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल जी के द्वारा राष्ट्रीय मतदाता दिवस घोषित किया गया था 25 जनवरी को। 25 जनवरी को क्यों घोषित किया गया था? क्योंकि 25 जनवरी सन 1950 को, कब? तो 25 जनवरी सन 1950 को भारतीय निर्वाचन आयोग, जो कि भारत में मतदान कराने की जिसकी जिम्मेदारी होती है भारतीय चुनाव आयोग या भारतीय निर्वाचन आयोग, इसकी स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 को, इसलिए 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। अगला आता है 26 जनवरी। आप सभी जानते हैं 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है और इस वर्ष कौन सा दिवस मनाया गया तो बहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया गया है। ये क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा कि इस वर्ष कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया गया है, तो बहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया गया है। इसके अलावा एक और Important day आता है छब्बीस जनवरी को ही, जिसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। और आज और इस वर्ष का, इस महीने का, माफ़ कीजिएगा, इस महीने का अंतिम दिवस मनाया जा रहा है तीस जनवरी को, जिसका नाम है शहीद दिवस। शहीद दिवस महात्मा गांधी जी, ठीक है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। महात्मा गांधी जी की पुण्यतिथि के रूप में शहीद दिवस मनाया जा रहा है तीस जनवरी को। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। तो मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, एक जनवरी डीआरडीओ स्थापना दिवस, नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस, दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस, बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस, पंद्रह जनवरी को थल सेना दिवस, तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस, चौबीस जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस, पच्चीस जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस, छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस और अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस और तीस जनवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आपको इस जनवरी के महीने से जुड़े ये सभी Important day याद रखने हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन के रूप में एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। साथ ही वे सभी जो आज चैनल पर नए हैं उन्हें वीडियो अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही ऐसे ही Important day और current affairs को पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।